नमस्ते बच्चों, कक्षा दस, विषय गणित और प्रश्नावली अपनी चल रही है बारहवीं। बारहवीं में बारह पॉइंट दो का जो एक भाग है वो अपने हल कर चुके हैं और दूसरा भाग के क्वेश्चन हल करते हैं। पाँचवें क्वेश्चन से हल करना है। तो देखो पांचवा क्वेश्चन क्या दे रखा है। त्रिज्या 21 सेंटीमीटर वाले एक वृत्त का एक चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण अंतरित करता है। केंद्र पर क्या करता है? 60 डिग्री का कोण अंतरित करता है। ये देखो, ये आपके पास क्या है? सर्कल है और त्रिज्या कितनी दे रखी है? 21। ये देखो, ओ है, ये ए है, ये बी है, तो ये भी त्रिज्या है, ये भी त्रिज्या है और ये वाला जो केंद्र पर अंतरित कोण है ये कितना है? 60 डिग्री है। तो अपने को क्या ज्ञात करना है? चाप की लंबाई। चाप की जो मतलब क्षेत्रफल ज्ञात करना हो तो तो क्या होता है? इतना ही फर्क है कि थीटा वटा में 360 गुना अपने क्या करते थे? पाई आर स्क्वायर. वो कब करते थे? जब अपने को उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना होता था। लेकिन अपने को क्या ज्ञात करनी है? चाप की लंबाई ज्ञात करनी है, तो गुना में क्या आ गया? टू पाई आर. बस इतना ही फर्क है अपने चाप की लंबाई ज्ञात करने का और क्षेत्रफल ज्ञात करने का। थीटा की वैल्यू कितनी है? साठ बटा में तीन सौ साठ, दो गुना बाईस बटा में सात गुना इक्कीस, छह दो तीन छह, तीन सात इक्कीस, सात से सात कट गया तो कितनी आ गई? बाईस सेंटीमीटर। चाप की लंबाई कितनी आ गई अपने पास? बाईस सेंटीमीटर। अब देखो चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। अब क्षेत्रफल अब तक अपने ज्ञात करते आ रहे हैं, आपको सूत्र भी याद हो गया होगा और इस क्वेश्चन को भी आप क्या कर लोगे, खुद हल कर लोगे। यहाँ पे अब क्या लगा देना है? पाई आर स्क्वायर लगा देना है और आपके पास क्या आ जाएगा? चाप का क्षेत्रफल आ जाएगा। इसके बाद देखो तीसरा, संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल। संगत जीवा यानी कि ए बी, और अब अपने को क्या ज्ञात करना है? ये वाला ज्ञात करना है इतना। तो अपने पास जो किया है ये वाला, ये वाला तो क्या है पूरा आया है यहाँ से लेकर ये वाला सारा। तो अपने को ये ज्ञात करना है, तो अपने क्या ज्ञात कर, इसमें से क्या कर देंगे, जो अपने दूसरा क्वेश्चन हल किया है उसमें से माइनस क्या कर देंगे, एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई, एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई, इतना कर दोगे उसमें से तो आपके पास क्या आ जाएगा? क्वेश्चन नंबर ये है, एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई नहीं कर सकते इसमें क्योंकि ये नब्बे डिग्री नहीं है, सॉरी। त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात जरूर करना है लेकिन एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई नहीं कर सकते। ये क्या है, नब्बे डिग्री का कोण नहीं है। तो ये त्रिभुज जो माना गया है इक्कीस अपने को इसमें जीवा नहीं दी, संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल है तो अपने क्या करें, इसको समबाहु त्रिभुज या समद्विबाहु त्रिभुज मान के क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे तो समबाहु त्रिभुज मान के इसका क्षेत्रफल ज्ञात करोगे तो अंडरूट तीन बटा में चार गुना भुजा की स्क्वायर होता है। अंडरूट तीन बटा में चार गुना और अपने किसी भी तरीके से इसका क्षेत्रफल ज्ञात नहीं कर सकते। ये होगा, आधार गुना ऊंचाई कब होता है? जब लंबवत हो अपने पास, लंबवत दूरी हो, लेकिन इसमें लंबवत दूरी नहीं है, ये अपनी गलती थी। इसको ज्ञात कर लेंगे दूसरे में, उसमें से ये वाला घटा देंगे तो अपने पास ये क्वेश्चन हो जाएगा पांचवा। ये था अपने पास पांचवा क्वेश्चन। इसके बाद देखो छठा क्वेश्चन क्या दे रखा है? छठा क्वेश्चन कि 1.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर 60 डिग्री का कोण अंकित करती है। त्रिज्या अब कितनी कर दी? 1.5 सेंटीमीटर। सर्कल है, ये इसकी त्रिज्या है 1.5 सेंटीमीटर 1.5 सेंटीमीटर ओ है, इसको ए बी जे पी कुछ भी मान लो, ठीक है। क्या ज्ञात करना है? ये कोण देखो, ये कितना है? साठ डिग्री। अपने को क्या ज्ञात करना है? लघु और दीर्घ वृत्तखंड ज्ञात करने हैं, ठीक है। लघु और दीर्घ वृत्तखंड ज्ञात करने हैं तो फिर सबसे पहले ये वाली जीवा होगी अपने पास, तो ये वाला होगा लघु और ये वाला बाहर वाला, ये वाला सारा क्या होगा? दीर्घ होगा। तो इनको पहले भी हल कर चुकी हैं। तो लघु को ज्ञात करने के लिए पहले तो ये सारा ही आता है अपने पास, उसमें से क्या करते हैं, ये वाले का घटाव करती हैं, ठीक है। अब देखो कोई अपने को जीवा, फिर वही बात कुछ नहीं दिया इसने, त्रिज्या दे रखी है, ये भी इतनी है तो ये भी त्रिज्या है, ये वाली चीज दूरी कोई नहीं दी, तो वृत्त की कोई जीवा के द्वारा अपने इसको क्या मान ले, अपने इसको मान ले कि जितनी त्रिज्या है उतनी ही ये जीवा है, इसको क्या मान ले, समबाहु त्रिभुज ही मान ले, ताकि अपने इस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कर सके। तो पहले क्या ज्ञात करेंगे, अपने इस पूरे का त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। का क्षेत्रफल ज्ञात करोगे पहले तो वो तो वैसे ही होगा थीटा बटा में 360 गुना पाई आर स्क्वायर. थीटा की वैल्यू कितनी है, 60 बटा में 360 गुना बाईस बटा में सात गुना एक पॉइंट पांच गुना एक पॉइंट पांच। इसको हल कर लोगे, इसको हल करने से अपने पास जो आएगा वो आएगा एक सौ सत्रह पॉइंट पिचहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। अब अपने क्या ज्ञात करेंगे, त्रिभुज ओ पी क्यू का क्षेत्रफल, वो क्या होगा, अंडरूट तीन बटा में चार गुना भुजा की स्क्वायर, यहां से आएगा। तो यहां से अपने पास जो आएगा वो देखो, कुछ इसको हल करोगे तो ये दो पॉइंट पाँच, दो पॉइंट दो पाँच ये होगा, एक पॉइंट सात तीन दो, तो ये अपने पास जो आ जाएगा एक पॉइंट सात तीन दो, बटा में दो पॉइंट दो पाँच बटा में सौ था। चलो इसको हल कर लोगे तो ये एक पॉइंट सात तीन दो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा दो पॉइंट दो पाँच बटा में चार। इसको हल कर लोगे जो आएगा, फिर इसमें से इसको घटा दोगे तो अपने पास क्या आ जाएगा, लघु लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल आ जाएगा। किसका आ जाएगा, लघु वाले का। ठीक है, अब अपने पास बचा दीर्घ वाला। दीर्घ वाले का ज्ञात करने के लिए क्या करोगे, अपने पास ये वाला तो आया ही हुआ है। ठीक है, अपने क्या ज्ञात करें, चाहे लघु वाला जो आया ही हुआ है घटा के जो आएगा सॉरी, तो वो दीर्घ पूरे में से पाई आर स्क्वायर में से क्या करोगे आप, लघु वाले को कम कर दोगे तो अपने पास क्या आ जाएगा, दीर्घ वाला आ जाएगा। पाई आर स्क्वायर में से लघु वाले को कम कर दोगे तो अपने पास किसका आ जाएगा, दीर्घ वाले का आ जाएगा। ये है छठा क्वेश्चन। इसके बाद देखो सातवां क्वेश्चन, त्रिज्या कितनी दे रखी है, 12 सेंटीमीटर वाले वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर 120 डिग्री का कोण अंकित करती है, संगत वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करो। संगत वही बात बार बार आ रही है। ठीक है, अब बस कोण बढ़ा दिया। ये आपके पास क्या है, ए, सर्कल है और ये त्रिज्या अब कितनी दे रखी है, 12 सेंटीमीटर दे रखी है। इसकी कोई जीवा है वो केंद्र पर कितना कोण अंकित करती है, 120 डिग्री का कोण अंकित करती है। सामने समद्विभाजित होगा तो ये कोण भी 60 होगा और ये कोण भी कितना होगा, 60 डिग्री होगा। ये है केंद्र ओ, इसको अलग से अपने नाम दे दिए एस टी और यहाँ से इसको डिवाइड करा है वो इसको नाम दे दिया वी और यहाँ पे दे दिया यू. तो संगत वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए सबसे पहले अपने इसको क्या, इसको डिवाइड किया है, डिवाइड ये भुजा की लंबाई ज्ञात करने के लिए इसको डिवाइड कर दिया, डिवाइड कर दिया तो अपने पास ये क्या है, इस त्रिभुज में ये कोण कितने डिग्री होगा, 60 डिग्री, और इसमें ये कोण 60 डिग्री होगा। तो इन दोनों में जो संबंध ज्ञात करोगे कर्ण और आधार में, तो कोस थीटा का सूत्र लगेगा, कोस साठ, कोस साठ इक्वल टू लाल बटा में कक्का, तो आधार बटा में कर्ण, आधार अपने पास निकालना है ओ बी बटा में कर्ण कितना है 12, तो ओ बी बटा में 12, कोस साठ की वैल्यू एक बटा में दो, तो यहाँ से ओ बी की वैल्यू अपने पास छह सेंटीमीटर आ गई। कितनी आ गई, छह सेंटीमीटर आ गई, ये छह सेंटीमीटर आ गई। फिर देखो अपने लगाए इसके लिए लाल बटा में कक्का है, ठीक है, साइन साठ लगाएँ वापिस, तो लंब, लंब क्या होगा, एस बी बटा में ओ एस, तो एस बी बटा में ओ एस कितना है बारह, साइन साठ की वैल्यू अंडरूट तीन बटा में दो, और यहाँ से फिर अपने पास देखो एस बी की वैल्यू कितनी आ गई अपने पास, एस बी की वैल्यू आ गई छह अंडरूट तीन सेंटीमीटर। एक त्रिभुज की तीनों भुजाएँ आ गई। अब देखो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, ये इसकी क्या है, लंबवत दूरी है, तो एक बटा में दो त्रिभुज एस ओ बी का क्षेत्रफल एक बटा में दो आधार गुना ऊंचाई। तो देखो ये एस बी है, इस पूरे का क्षेत्रफल ज्ञात कर लें अपने तो इसको आधार दुगना ही होगा ना तो पूरे का ज्ञात करते हैं एस ओ टी का। एस ओ टी का ज्ञात करते हैं तो अपने पास जो एस बी आई छह अनुरूट तीन आई तो एस टी कितनी हो जाएगी? बारह अनुरूट तीन हो जाएगी। तो आधार कितना हो गया? बारह अनुरूट तीन। और ऊंचाई ये लंबवत दूरी ओ बी ओ बी कितनी है अपने पास? छह आ गई। तो तीन, बारह तीन छत्तीस अनुरूट तीन। छत्तीस अनुरूट तीन और अनुरूट तीन की वैल्यू रख दो चाहे। छत्तीस गुना एक पॉइंट सात तीन दो और इसको गुना करोगे तो बासठ पॉइंट अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर अपने पास त्रिभुज का क्षेत्रफल आ गया। सबसे पहले अपने क्या निकाला? त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाला। ठीक है, त्रिभुज का आते ही अब अपने क्या करते हैं, चाप द्वारा बनाया गया ये वाला क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। तो वो तो अपने को पता है कि चाप द्वारा बनाया गया जो क्षेत्रफल क्या होता है, थीटा बटा में 360 गुना पाई आर स्क्वायर। थीटा कितना है, 120 बटा में 360, बाईस बटा में सात और आर कितनी है, बारह गुना बारह। ठीक है, यहाँ पे आ गया तीन, तीन चौक है बारह और इसको हल करोगे तो अपने पास आ जाएगा एक सौ पचास पॉइंट बहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो अब इन दोनों का क्या कर दोगे, घटाव कर दोगे तो वो अपने पास वृत्तखंड का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या आएगा, एक सौ पचास पॉइंट बहत्तर में से क्या हो जाएगा, बासठ पॉइंट अट्ठाईस को घटा देंगे तो ये अपने पास क्या आ जाएगा, वृत्तखंड का क्षेत्रफल आ जाएगा। मतलब वृत्तखंड के लिए पहले जो त्रिभुज जो भी चीज बनती है उसका क्षेत्रफल ज्ञात करके उसमें से घटाते हैं तो वो अपने पास आता है। ठीक है, ये है अपना क्षेत्रफल छठे क्वेश्चन का। तो छठा क्वेश्चन, सॉरी सातवां क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन अपना पूरा हुआ। आठ से आगे के जो क्वेश्चन है वो अपने अगली वीडियो में करेंगे। तो धन्यवाद।